Coelom, body cavity. आज की डिस्कशन में हम बात करेंगे कि सिलोम के एडवांटेजेस एनिमल्स को क्या है। Diploblastic animals, triploblastic animals, diploblastic organisation हमने पढ़ी, उसमें हमने देखा कि एनिमल्स की टू लेयर्स हैं। उससे जो अगली एडवांस एनिमल्स की स्टेज है वो है ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन, यानी इसके अंदर एनिमल्स जो हैं वो अपने आप को थ्री लेयर्स में अरेंज करेंगे, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। और ये जो एडवांस्ड एनिमल्स हैं इनके अंदर एक बॉडी कैविटी मौजूद होती है जिसको हम कहते हैं सिलोम। अब सिलोम जो है कुछ के अंदर ट्रू बॉडी कैविटी होगी और कुछ के अंदर फॉल्स बॉडी कैविटी होगी। जो फॉल्स बॉडी कैविटी वाले एनिमल्स हैं उनको हम कहेंगे सूडोसिलोम। अब ये जो है body cavity normally this is a fluid filled space जिसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के इंटरनल ऑर्गन्स जो हैं वो सस्पेंडेड फॉर्म में प्रेजेंट होंगे। लेकिन अगर ये सस्पेंडेड फॉर्म में प्रेजेंट भी हैं तो इनको बॉडी वॉल के थ्रू एक दूसरे से सेपरेट किया जाता है, वरना ये सारे के सारे एक दूसरे के अंदर मिंगलिंग इनकी जो है वो पहुँच जाए। तो इनकी सेपरेशन जो है इनके अपने अपने इंडिपेंडेंट फंक्शंस के लिए सेपरेशन के लिए बॉडी वॉल जो है वो मौजूद होगी। अब बॉडी कैविटीज़ के एडवांटेजेस क्या हैं एनिमल्स में? Number one, they provide room. जैसे एक स्पेस आ जाती है बॉडी कैविटी के अंदर कि जब जो बच्चे की डेवलपमेंट होती है या एनिमल की डेवलपमेंट होती है तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता ऑर्गन्स ने ग्रो करना होता है। जब तक बॉडी कैविटी नहीं होगी इन ऑर्गन्स को ग्रो करने के लिए, डेवलप करने के लिए स्पेस नहीं मिलती। नंबर दो पे क्या है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा सरफेस एरिया उनको चाहिए एनिमल्स को। क्यों सरफेस एरिया चाहिए? कि मुख्तलिफ बॉडी के अंदर जो गैसेस हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन्होंने डिफ्यूज़ करना होता है। मुख्तलिफ न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ वेस्ट मौजूद होते हैं। इसके अलावा इनको कुछ एनिमल बॉडी के अंदर ऐसी स्पेस भी होनी चाहिए जिसके अंदर मुख्तलिफ बॉडी के न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो स्टोर करने ज़रूरी होते हैं। इसी तरह से कुछ ऐसे बॉडी वेस्ट होते हैं, टिल the time उनको बॉडी से रिमूव ना किया जाए, उनकी स्टोरेज के लिए भी स्पेस चाहिए। तो सिलोम जो है this is the cavity that also provides an area for storage of different types of gases, for waste and for nutrients. इसी तरह से कुछ एनिमल्स के अंदर सिलोम जो है this also acts as an hydrostatic skeleton का भी ये रोल प्ले करेगी।
Coelom जो है ये एक व्हीकल भी प्रोवाइड करती है कि जो बॉडी के अंदर वेस्ट हैं उनको किस तरह से निकाला जाए। इसी तरह से कुछ स्मॉलर एनिमल्स में रिप्रोडक्टिव प्रोडक्ट्स होते हैं जिनको बॉडी से रिमूव करना होता है या निकालना होता है, तो वो भी उनके निकालने में या आने में सिलोम का अपना एक इम्पॉर्टेंट किरदार है। इसी तरह से बॉडी साइज़ के इंक्रीज़ करने में भी सिलोम का अपना किरदार है। मुख्तलिफ बॉडी कैविटी के जो फ्लूइड्स हैं वो सिलोम के अंदर मौजूद रहते हैं और उससे बॉडी को सपोर्ट आती है, बॉडी की शेप बनती है। बॉडी मुख्तलिफ उसके अंदर स्मॉलर एनिमल्स में अगर हम देखें तो उनकी शेप की जो फ्लेक्सिबिलिटी है, कभी वो शॉर्ट हो जाते हैं, कभी राइट टर्न करते हैं, कभी लेफ़्ट, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी भी सिलोम की ही वजह से आती है। इसी तरह से जो स्केलेटन है, कुछ तो हायर एनिमल्स हैं उनके अंदर एक्सोस्केलेटन है, एंडोस्केलेटन है, लेकिन वो एनिमल्स जो कि वाटर में रहते हैं उनके अंदर जो स्केलेटन है उसको हम कहते हैं हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन। अब ये हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन में क्या होता है, उन एनिमल्स जो कि पानी में रह रहे हैं, कंटिन्यूसली बॉडी के अंदर वाटर का इनफ्लो है और उससे अंदर जो बॉडी कैविटी है that is filled, और फिल्ड जब हो जाएगी तो उसका बॉडी का साइज़ इंक्रीज़ कर जाता है। इसी तरह से ये कभी जब बॉडी बहुत ज़्यादा एनिमल्स वाटर आ जाता है तो फिर वाटर बहुत ज़्यादा होगा तो वो एनिमल स्क्वीज़ करता है, स्क्वीज़ करके अपना पानी एक्स्ट्रा जो है वो बाहर निकालता है। तो उसकी बॉडी की शेप, बॉडी की मूवमेंट, उस सब में सिलोम का इम्पोर्टेंट किरदार है। इसी तरह से जो बॉडी के दोनों एंड्स जो हैं वो कंप्रेस जब करते हैं, जैसे बैलून है, बैलून देखें जब कंप्रेस करता है तो उसकी शेप डिफरेंट हो जाती है, जब उसके अंदर गैसेस आ जाती हैं उसकी शेप डिफरेंट हो जाती है। Same is the case with the animals when they are filled with water and their coelom is filled with water and when their coelom is empty. इसी तरह से बॉडी वॉल के मसल्स जो हैं वो भी, जो अब सिलोम के अंदर फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसको हम कहते हैं सिलोमिक फ्लूइड। अब सिलोमिक फ्लूइड जो है ये रिस्पॉन्सिबल है डिफरेंट टाइप्स की मूवमेंट्स के लिए, एनिमल की शेप्स को चेंज करने के लिए। अब सिलोम्स जो हैं ये क्यों इम्पोर्टेंट हैं? क्योंकि इससे बॉडी के मुख्तलिफ हिस्से सेपरेट होते हैं, बॉडी के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की कंपार्टमेंट्स बनते हैं और वो कंपार्टमेंट्स जो हैं उनका अपना अपना फिर एक रोल होता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि सिलोम ने एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया है towards biological functioning of the body parts.
अब वो एनिमल्स कुछ ऐसे भी होंगे जिनके अंदर सिलोम मौजूद नहीं है, उनको मैंने आपको जैसे पहले भी बताया कि उनको हम कहेंगे सूडोसिलोम। अब सूडोसिलोम्स जो हैं इनके अंदर न्यूट्रिएंट्स जो है वो एक ख़ास बॉडी पार्ट्स में मौजूद नहीं होते, यानी कंपार्टमेंटलाइजेशन का प्रोसेस नहीं होता। इसके अंदर सस्पेंडेड रहते हैं न्यूट्रिएंट्स और जो मेन बॉडी कैविटी है वो एक जस्ट बॉडी के अंदर रिप्रेजेंटेशन होगी और उसमें डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, उसी के अंदर ही डिफ्यूजन होगी गैसेस की, यानी कि सेपरेशन का कॉन्सेप्ट जो है उन एनिमल्स के अंदर इतना वेल डिफाइंड नहीं है जिनके अंदर सिलोम मौजूद नहीं है। इसी तरह से सिलोम का जो फ्लूइड है, ये जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं वो फ्रीली सस्पेंडेड उसके अंदर रहेंगे और जितनी वो फ्रीली सस्पेंडेड रहेंगे उतनी उनकी ऑर्गेनाइजेशन बेटर होगी। ये ज़्यादातर हमें हायर ऑर्गेनिजम्स के अंदर सब सिलोम और सिलोमिक फ्लूइड का रोल जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ज़्यादातर वर्टिब्रेट्स में उन एनिमल्स को हम सिलोमेट्स भी कह देते हैं। यहाँ पे आप देखें कि किस तरह से जो सिलोम है इसकी फॉर्मेशन होती है कि मेसोडर्म और मेसोडर्म एक सेंटर ऑफ द बॉडी में गट प्रेजेंट है, फिर सिलोम है और सिलोम आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को कवर करता जाता है गट के गिर्द। अब इसी बेस पे फॉर्मेशन ऑफ सिलोम की बेस पे हम एनिमल्स को डिवाइड कर देते हैं प्रोटोस्टोम्स में और ड्यूटेरियोस्टोम्स में। प्रोटोस्टोम्स वो होंगे जिनके अंदर जो सॉलिड मेसोडर्म है इसकी ब्लॉकेज है and it's is splitted to form a coelom. और ये ड्यूटेरियोस्टोम्स जो हैं इसमें मेसोडर्म के पॉकेट्स जो हैं वो दे आर गट के सराउंड एक पाउचेस की शक्ल में मौजूद हैं और इन दोनों के बाद जो है वो सिलोम की फॉर्मेशन होगी। तो प्रोटोस्टोम्स और ड्यूटेरियोस्टोम्स ये एक बेसिस है डिफरेंट एनिमल्स में की डिस्टिंक्शन की, जिसको हम डिवाइड करते हैं on the basis of formation of coelom.